और इस विश्विद्याले के नएक कुलपती फरमादर्णिये मानलिये विमलेंदु सेखर जाजी समारोह में उपस्थित सभी संकाय ध्यक्ष विश्विद्याले के प्राधिकारी गन शिक्षगन शात्र नेतागन हमने सुना पूर्व के बक्ताओं को खास करके जो शात्र नेता लोग हैं फुर्वात में ही शात्र नेताओं ने कहा कि ये पहली बार विश्विद्याले में इस तरह का आयोजन आयोजित है और मैं भी लंबे समय से कि विश्विद्याले स्थापनाकाल से ही कार्किरम तो होते रहे हैं भुपेंद्र बावु के जन्म दिबस के अवसर पर लेकिन संच्छेप में हुआ समया भाव में हुआ या कोई नो कोई कारण ततकाली होते रहा जिसके कारण विश्विद्याले प्रसासन को एक आधार मिला कि हम ठीक से नहीं कर सके अब आगे करेंगे पूरी तयारी के साथ तो मैं समझता हूँ यह सुरुवाथ है अठी तयारी की सुरुवाथ है और आगे इससे बहतर रियास विश्विद्याले प्रसासन की वर से निश्चित रुपें किया जाएगा मने कुलपती महोदे इस विश्विद्याले की अस्ठापना की अपनी एक कहानी है इस इलाके के लोगों का अपना संघर्ष है और उस संघर्ष में उस संघर्ष को परती पादित करने में तत्काली नमुख मंत्री आदर नेश्री लालू प्रसाद जी के अहम भूमी का सर लालू प्रसाद जी मुख मंत्री नहीं होते ये विश्विद्याले यहां नहीं होता इमानदारी की बात है कि इस सोसित पीरिट इलाके में जो समाजबादियों का गड़ रहा है समाजबादी आंदोलन लोगों को अभी तक उसका असर है कि घर में जो नया कोई पैदा होता है तो उसमें भी कुछ न कुछ लक्षन समाजबाद का निश्चित रूपेन होता है आज के दिन आपके स्वागत का भी दिन है इसलिए कि एक अच्छी वेवस्था शुरू करने का प्रियास हुआ है विश्विद्याले के द्वारा मैं इसके लिए आपके माध्यम से विश्विद्याले प्रशासन को अपनी ओर से धन्यवाद देता हूँ और आप सबों के माध्यम से मैं आदर दे लालू प्रशाजी के प्रतिक किर्श्य गिता यापित करता हूँ कि आपने जो किया वो बिरले ही कोई कर सकता था विश्विद्याले को बने हुए कितने दिन हुए भुपेंद्र बाबु क्या थे उनकी विचार धारा समाजबाद पर बरी चर्चा हो सकती है दुनिया में देश में प्रदेश में हो रहा है अभी भी चर्चा हो रही है सबसीज बदल रहा है राजनीतिकी स्थिति के अनुसारा परिद्रिस्ट बदल रहा है लेकिन यह जो समाजबाद है इस पर चर्चा दुनिया के अस्तर पर हो रही है होते रहेगी इस बिस्विद्याले में चुकि भुपेलर बाबू के नाम पर ये बिस्विद्याले है उसके अनुरूप करमों के अनुरूप विचार के अनुरूप यहां बेहतर माहुल बने इस बिस्विद्याले का नाम आगे जाए यह हम लोग का प्रियास होना चाहिए इससे फुर्वी होते रहा है जो बन सका है अभी आपके सामने है इसको और बहतर बनाने की आप सकता है मैं आज भुपेनर बाबु को सर्दान जली देते हुए आप से आगरह निवेदन प्रायर्शना करना चाहूंगा कि इस विश्विद्याजय को बहतर बनानी की दिशा में मैंने आपको या कई बार सीनेट की भी बैठक में मैंने कहा कि सर इस्वर है और हम सब इस्वर को मानने वाले लोग है चमतकार कम होता है बिरले होता है चमतकार लेकिन प्रियास तो अनवरत होते रहना चाहिए इसको बनाने के लिए कहीं ने कहीं किसी ने किसी के हाथ में यस होता है जो कुल पती के माध्यम रहने के माध्यम से आप कुल पती हैं कई कुल पतियों को यहां पर अपनी सेवा देने का आप सर मिला आप सर मैंने आपको कहा 26 जन्वरी को दी जो कुछ सरों के लिए हमारी मुलकात हमलों की भेंट हुई थी कि शिक्षक संग्भवन में जंडो तोलन के बाद कि सर कि यस हो सकता है आपके हाथ में हो कि आप इसको बेहतर करिए सर अपनी सारी सक्षी लगाके बेहतर तीम बनाके कि मैं बिस्विद्यालय के पड़ावी कारियों से भी आज के दिन आग्रह निवेदन करना चाहूंगा आप भी पूरी तन्मेयता से तत्परता से इमानदारी से निश्ञा से इस महा बिश्विद्याले को का स्वरूप अच्छा बनाने में मान्य कुलपती महोदय का सहियोग करें और एक आगरा छात्रनेताओं से हैं लोग भासंते के चले भी जाते हैं कुछ बचे होंगे छात्रनेता जिनकी जिम्मेबारी रहती है जो विश्विद्याले में हो रहा है आपकी भूमी का बहतर हो आपको उस दिसा में भी सोटने की आप सकता है आंदोलन सुरू कर देते हैं विश्विद्याले को छप कर देते हैं छोटी छोटी मांगों के लिए उस पर सोचिए छात्रों को परहने परहने के लिए आप अंदोलन करिए उसके बाद विस्विजाले प्रसासन से कहीं परिसानी होती है उसके लिए अंदोलन करिए छात्रों के अच्छे भविस के लिए अंदोलन करिए परहाई के लिए अंदोलन करिए छात्र को क्यू सब्सक्राइब करते हुए अपनी बात समाप करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद कि अब मैं ललन बाबु से आगरा कर प्रोफेसर ललन प्रसाद अद्री जी से आगरा करता हूं कि अपनी बात संचिप्ट में रखते हैं कि गरीबों बंचितों सोचितों के मसीह स्रधे भुपिंदर राओ की एक से 21 मीं जन जनती के अफसर पर उनको साधर नमर भुपिंदर राओ से मेरा बेक्तिगत परशे उनीस से चोहत्तर के अक्टूबर में हुआ था कि सम्मानित मंच हमारे मुखतिती है हमारे नमली जुक्त कुल्पति माननिये डक्टर वियेजा साहब सम्मानित मंच हमारे शिक्षक मित्र हमारे प्रिय छात्र इबं आगंतुक सज्जन भुपेंदर राओ की पहष्चान भुपेंदर राओ ने इस पीरीत कोषी से प्रतारी छेत्र को पूरे बिश्च और भारत के मानचित पर लाने का काम किय भुपेंदा राओ पिछडों के पहले व्यक्ति थे जो ओल इंडिया पार्टी के रास्तिय ध्यक्ष बने भुपेंदा राओ समाजिक न्याय के जुद्धा थे और जो सुभधा हो अंतिम पावदान तक कैसे पहुँचे इसके लिए चिंतित रहते थे उनकी एक संस्परन को मैं सुनाता हूँ टीपी कोले साची निकाय किया ध्यक्ष थे बाबु भुपेंदा राओ ने बोला के कहा कि किर्ति नयायन मंदल को साची निकाय से हटा देना है बरीवी चित्रिष्ठिती हो गई कि भुपेंदा राओ कह रहे हैं कि किर्ति निकाय से हटा देना है किर्ति न थोनों आदमी को कहें कि भुपेंदा राओ को को शाची निकाय से हटा देना ध्यक्ष पर seb졌 वह भी करते स्थिती थी और दोनों आदमी ने विचार किया और जब बैठक होई भुपेंदार आओ भी थे और किर्टी आओ भी थे तो पिता जी ने प्रस्ताब किया कि मैं ध्यक्ष के लिए बाबु भुपेंदार मंदल का नाम प्रस्ताबीत करता हूं और सचीब के लिए पावु किर्टी नायन मंदल का और उस्मान साहिब ने उस प्रस्ताब को पारित कर दिया मैं इसका समर्थन करता हूं पूरा साची निकाय के लोग अचंभी थे भुपेंदार आओ आग भवुला थे कि दोनों आजमी हमारी बात को माने नहीं लेकिन भुपेंदार आओ ने दस दिन के बाद बोला के कहा कि आप दोनों ने ठीक किया था समाज में लोग कहता कि जिस किर्टी नायन मंदल ने महाविद्याले खोला उसको साची निकाय से हटा दिया किर्टी आओ भी दूसरे दिन घुमते आए और पिता जी को कहे यहां सब ठीके कली लोग को थे कि इस सब को साथ लेके चलने वाले भावावेश में बहने वाले लोग नहीं थे और भुपेंदाराव कभी अपने परिवार को राज्जीती में बढ़ावा नहीं दिया अपने जीवन काल में उन्होंने कभी राज्जीती अपने गाव के उत्थान का भी उन्हें प्रयास नहीं क उसकी अनुडूप हम चले कि मंदारी साध्गी के प्रतीत थे हम लोग भी ये मंदारी साध्गी से चलने का प्रयास करें यहीं उनके प्रती सची सरधानजली होगी और मैं उनको सत सत नमन करते हुए बहुत-बहुत बियन बंडल विश्विदाले जिंदावाद बधेपुड कि समाजबादी धर्ती जिन्दावाल कि दन्यवाद सर्व मैं अब प्रफसर एम आई रहमान से आग्रह करता हूं कि दो सब्दा के करें प्रफसर रहमान सर्व करें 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 अब अब मंच पे उपस्ति तभी प्रफसर नियुक्त धाक्षिगन प्रॉप्रेश नहां है हमारे अधित्थी और मानमे अध्यक्ष महदे साहथ आज यह हर्ष की बात है कि आज हम उस महानुभा का जंबिन मनाने जा रहे हैं जिनके नाम पे हमारा यह विश्क्रदाले अवस्तित है मामना भुपेंदर भावु के बारे में अभी तक बहुत सारे वक्ताओं ने अपनी बाते रखी जिसे हम लोग लाभानमीत हुए और अपनी सहमती भी व्यक्ष की है जब तक समाजवाद की बाते आएंगी तब तब कि भुपेंदर भावु की यादें हमारे साहत रहेंगी तो समाजवाद की न्यों अगर हम चाहें कि जादी है तो उसमें अज पैब्त तो लोया सहर्म ने भी अपने विचारों से लाभानित किया और हमारे समाज को इसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला लोया साहब के अनुनाईयों में से थे और इस धर्टी पे जहां आज हम सब मौजूद है उस वक्त की हालत को अगर हम देखें जब हमारा हिंदुस्तान आजाद हुआ था तो यक्नी तोर पर डबे, कुछले और समाज से बन्चित लोगों की संख्या यहां बहुत जादा थी सामने आये और एक मुकाबला एक इक्विलिटी की बाते उन्होंने की यह उनके विचारत है कि समय के साथ साथ इस धर्टी पे बियन मंदर निविश्टी की अस्थापना होई इसका इस्टेबलिश्मेंट हुआ आज बियन मंदर निविश्टी उन सारी समाजिक ने आपको सामने लेकर के आगे लेकर के बड़ता जा रहा है उसके एक पार्ट हम लोग भी हैं हम शिक्षक भी हैं चाहे कहीं से भी आये हों हमने यहां 96 में जॉइन किया और तप से और आज त आते हैं कि किस तरह से हमारा विश्टाले समाजिक खान में कार्ज कर रहा है एक वक्ता कि हम और नरेश जी जो हमारे सही होगी है हम लोग इसी कैंपर से बाहर जा रहे थे तो एक लड़की जो देखने से ही बिलकुल ऐसे घराने से लग रही थी कि जहां दूर दूर तक शि दाला ने उस आंगें पर पहुंचाया है जहां लोग कामना भी नहीं कर सकते हैं इस तरह के से हम यह चाहेंगे एक शिक्षक के रूप में भी और सभी शिक्षकों से यह अनूरत भी करेंगे कि भुपंदर बावु की जो विचार है जो सोच है कि समाजी उत्थान हो उसमें कि यह हम लोग सहीओ करेंगे और पूंतर सहीओ करेंगे इनी चंद शब्दों के साथ आप सब्सक्राइब का बहुत-बहुत शक्रियां थ्यांट करेंगे अपसर मरेश कुमार एक मुलिट में अपनी बात को कहें साथ प्लीज प्रश्तार साथ एक मिनट का समय दिया गया है और अपने एक मिनट के समय में अपनी का करना चाहूंगा आज महामना भुपिन नारण मंडल जन्मुत्सव के उपसर अपसर परपस्थित हमारी विश्वी द्याले के अध्यक्ष्टा कर रहे हैं माननीय कुल्पती प्रफिसर विमलंदू सिखर धा साहब हमारे विश्वी द्याले के द्येश्वी शाहर है और सभी संकाइध्यक्ष गन विभागा अथ्यक्षिकन हमारे सुधार्थी गन सिख्षक यवंग सिख्षकत्र शात्र बंद हुआ और विश्वी द्याले से हटके हमारे वीच उपस्थित बियन मंदल विश्वी द्याले में जो कभी काम कर रहे और भुपेंद नारेट मंदल के जियती को जगाने वाले आज उपस्थित हैं हम लोग के बीच मंच पर हैं डप्तर पर्मानम ज्यादव जो विश्वी द्याले के प्रारंब्रिक अवस किया है मारे वीच उपस्थित इसी विश्वी द्याले के टीपी कोलेज के कभी पढ़ाना चार्ज रहे राम भजन वागु अमोल्डाय साहब और वियन मंदल पर बहुत ही गंभीरता से गहराई से काम करने वाले ड़क्तर भुपेंद नारण यादव मधिपूरी जी साहब आज बहुत अच्छा लग रहा है आज से लगभग 15-16 वर्स पुर्व एक बंद कमरे में हमारे बीच तब के समाजमाद के पुरोधा कभी इनका जन्मोत सम्मना रहे थे उन्होंने कहा कि मैं चाहूंगा कि आज के बाद इनका जन्मोत सब फुले मंच में होना चाहिए बाह अब आज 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 रहा है कि अब ने उन समाजमादियों ने घरकर में तरह था कि बंद कमरे से बाहर पी अन्मंडल आप आपने आपके पर दिखाया है आपके बहुत बहुत आभार और कि मैं कि एक ची कहना चाहता हूं कि यदि आज बीन मंडल सहब का यदि हम लोग जैंती मना रहे हैं उनको प्रास्तंगित करना चाहते हैं तो सबसे बहतर सथांजली तब होगी बुभून के सपनों के अनुरूप ये विश्वी जालब हो कि आज का समय काफ है औअ अज़ी विश्या काफी और इंयों हो Layer तर्व दुन्या नहीं रही होगी और आज अथनि दुझितिक दुनियां में है बीश्वी द्हाल को दिजिटेल के बनाए उसके विए बहुंद बहुंद बढ़ाई आपको आपके पर्तियाभार होगा उल्पति महुद है कभी कहा करते थे कि दियन मंदल साहब बैल गारी को जो गारिवान होते थे उनके जिनके यहां जाते तो उनके यहां अलग-अलग खाना खिला जाता था और बाद में ख करेंगे मैं आज उसको प्रासंदिक करना चाहता हूं कि आपके माधियम से बीन मंदल विश्वी द्याले का ऐसा चात्र उपजे यहां के छात्र मौशी कूवत हावे कि वैल गारी के कारिवान नहीं एक गम बहुतर जो है सो पाइलोट के जैसे उनके यहां से रिजल्ट ने के निगले होनों को दिखावे मिसाल में वो के दिखावे एक बहुतर प्रोंटे से टीचर जिनियर वन के दिखावे तब मैं समझूंगा के विएन मंदल उनके सप्णों के अनुकूल जो है सो बदल रहा है मैं सभी साथ्रियों से एक और गुल्यादिस करना चाहता हूं कि क जास्ते में ललीद वागु से दी भुगंदर वागु की भेट होती थी ललीद वागु को तरके काते थे कि ललीद वागु उस महला में आपका पहुंठ विरोध हो रहा है आप एक वार उसमें जाए और उनके गिर्वांस को आप सुनेंगे मैं उसके जैसे ही को समझाया जाए और कहा जाए कि जिस कारण से विरोध हो रहा है उसको आपस में हम लोग सामझ जैसा स्थाथित करते हुए हम लोग एक हो और तब जिश्विज्याला का विकास होगा इसी के साथ जाए ही जाए भारत जाए बियान मंडल जिश्विज्विज्विज्यालर अधिन धन्यवाद मरेश भाभू अब में इसकरी में प्रफसर अरून कुमार जो दिशाए शिक्षक है प्रफसर है जन्तुभी ज्ञान विवागति हैं उन्से दो सब्सक्राने का आज़रत हुए हिस से केन था है कि ऐसे के जन्तुभी जिश्विज्वरा फॉख शीठेट एल्बी का सुमें द्र mirrorsबशसर्ट का मुचिए इनेतों घया गया है मैं यूखिष भी के र 2007 का प्रफसर मोंदे नहीं जात प्रोफसिदे नहीं सब को मैं समान करता हूं आज सब से भरी बात है कि समाजवादी धरती पर महामना कि भुपंदर अवकाद जेन्टी महाया जाड़ा है इस पर मैं एक वात में काना चाहूंगा कि हमारे अपकुलपती महादे यहां बेठेविये हैं कि समाजवादी धरती पर चब से पित्री जाला का जन्म हुआ है तब से लेकर के आज तक जो भी काम हुआ है मैंजू की रुप में काम किया हो जाएका कार सेवक की तरह काम किया हो अब मैं इसकरी में प्रफसर भूपेंद ना रहे हैं यादा मधेपुरी इसे आग्रा करता हूं कि आगे जो तो हुआ है यह गंटा तो सर समय नहीं है सर लप्सर अमोल राइ सर है तेश जन कुट सब्साथ समारो के राइ से इस यह थूपर बकादर्च एद्वान भाई शांचलर वियन मंदल मधेपूरा मंचा सेन देन नवीन कुमार जी दॉक्टर अशूक कुमार जी और हमारे नितने भी इतने भी इतने मंच पर पढ़ारे विद्वान गन है शहां के पृष्यां कि इसलाख मयं बुलाजमा साथ हूं कि प्रसाल में विराजमां में ऐसारा जगन तानु है यह यह जोभी सुद्षार्पी हैDo नहीं करता हूं दन्वार के आफ़ाद करता हूं नित्रों मधून भाए्षाड क्या कि सरपर्थम एक सुधार्थी ने पढ़ा मुझे भी वो बातें आज आई कि भुपेंद नारेंद्र मंडल क्या थे कि उनकी भावना क्या थी वो जन जन के नीता थे आचाज नारेंद्र देव की परंपरा को जिस खूवी से दॉक्टर रामोना नहीं ने आगे बढ़ाया उसको चार सान बढ़ाने का काम महमाना नारेंद्र ने किया नेत्रों राज सभा हो लोग सभा हो या भिधान सभा जब उनके वक्तब को आप परहेंगे तो आपको पता चलेगा वह व्यक्तित कितने संबेदन शीर थे गरीबों के परती पिरीतों के परती किशानों के परती पिछरों के परती और अगरे गरीबों परती में कि हमारे चात्र कि सुधार्थी ने पढ़ा कि भासा के प्रति उनकी जो भागना थी मैं आप समों को जानकारी देदूं कि राश्पती का अभिभासन हुआ वह अभिभासन हुआ अंग्रेजी में और महामना हमारे पुझ भुपेंद्र माभू शड़न से बाहर निकल गए और उनके साथ दो बेती और निकल गए मित्रों उन्हें डंडित होना परा फिर कमीटियां बनी और उन्होंने कहा क्यानुचेद अधिकार मिला है और 15 वर्सों के अंडर हिंदी को लागू हो जाना ताहिये था अंग्रेजी को क्रम सास्वाप को होना चाहिए था ओफिसियल भासा के रूप में और आज 13 वर्सों में नहीं होका रहा है इसके लिए मैंने फिरोट किया अनुषे 34 दो में में उन्हें धन्विजा लेकिन वो पीछे नहीं है ऐसे महापुरूष थे हमारे भुपेद्रवाब मेत्रों जवाहर्वार्वारू नहीं से कि वह और गए एक चौकिदार का तर्फाति पर रुपरिया वाशिक है यह नहीं होना चाहिए और करें शीमलर जो नोक्री पेशे वाले थे उनका उदार उन्होंने दिया तो कहा गया कि पार्ट टाइम है और पार्ट टाइम पर जो भास में कि उन्होंने सावित कर दिया कि किसे भी थाइम देने वाले जो हमारे लोकल साही में लोग है उससे जैदा समय देने वाला यह चोकितार होता है और इनका भेतर जो है वह स्वाल क्या होना चाहिए इन तमाम बातों को जो जन जन के लिए पिछलों के लिए गरीवों के लिए सूसितों के लिए उन्होंने काम किया सायर यह बिरले उस वक्त में ऐसा लोग है जखाम उठाने के लिए प्रियार होती थे मित्रों निशित रूप से इस शेत्र में कोशी अंचल में मिथला अंचल में तमाम जगहों पर जो समाजवादी विचार धारा कुन्होंने प्रजलित किया प्रकाशित किया एक आंदों के रूप में उसी का परिणाम है कभी एक वित्र ने कहा तुर्फ के बच्ताने कि जब पैदा लेता है यहां का बच्चा उसे भी समाजवाद ही आजाता है और मैं काता हूं इस मन्ट से कि हमारे कम पर दिखे लोग भी जो समाज के अंदर है या कहा जाएक महीश्याराने व करते हुए खास करके इस विश्मिचाले के एक शुरुआत जिस पर बहुत सारे वक्ताने चल्टा की है इसके लिए कुल्पती को कुल्पती जी के प्रदी आवहर्व्यत्त करता हूं कि आयोडन समीटी के सारे सदस्टों के प्रती मैं अवहर्व्यत्त करता हूं और लगता है कि इसे संबेदन सीन मान्य कुल्पती जी के जो एक शुरुआत इन्होंने की है यह अनवरत अब चलता रहेगा इन्हीं चंद शंदों के साथ मैं आपनी भामी को भिराम देता हूं कि अब बहुत भागत धन्यवाद परवानन बहुत पूद रहेटे दिन साथ पूद रहेटे माफ करेंगे तुकि रश्टार साहत कुछे रशे खार करने के बाद इस लिए सारे विद्दत जनों को मैं अपनी और से इस मौके पर अभिननन करता हूं स्वागत करता हूं कि अब मैं मंच की तरफ आता हूं मैं सबसे पड़े डॉक्टर विश्वनात विवेकाजी से आग्रा करता हूं कि अपनी बात सच में एक मिनुट में समाप्ट करें प्लीज करें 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 कि अधन्य वाज़त कि एक सुवकेस्ट्वी जंग जयंती के अप्सार पर बैसार पठम मनीशी समाजबाद के प्रोधा महामानव भुपेन राओ के चर्णों में अपनी सद्धान जंगी और फुस्पान जंगी अल्पित करता है कि बगताओं ने कहा कि बहुत दिनों के बाद साइब भुपेन वोग की जयंती इस भबता के साथ मणाई जा रही है इसींगे मैं इसके प्रति अपने मान्यकुंपती महदय को बहुत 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 बढ़ाई देता हूं उनकी समाधिक सोच के लिए मैं नत्मस्तर हूं मानवा आज बुपेंदर्वों की जयंती है बुपेंदर्वों के बारे में सारे बत्ताओं ने कहा भी खुश्मोग विशेश रुप से कहेंगे लेकिन अर्मीन वह ने कहा कि यहीं मुका है मानने कुंपती महदय के भी अभिनंदन का जो हमारे देशे पदा दिकारी कोई आफसर नहीं तो मैं आज के लिए मानने कुंपती महदय को भी का भी अभिनंदन करता हूं स्वागत करता हूं और इसी नियर अधिक करता हूं कि बहुत ने जोई थी महामहीम इस विश्विर्जा में को कुमपती भेजने रहे थे वहां धीरान मोती दवाहार बहुत मोगजमा थे लेकिन महामहीम को कोईनू चुनने में फोड़ा समय अगा और इसके वाद उन्होंने कोईनू को हमारे भी छुन कर भेदा है किसी निये मैं तुन को अभिनंबर करता हूं और उसको नियुक्त की चमक आपके सामने है आप मैं सुस्क्राइब मानवर भुपेंद्वाव के यह तो मेरे कई गीत हैं कई कविताएं हैं लेकिन रश्टार साहब नराद हो जाएंगे इसलिए वह समय कभी मोगां में रातों में सुनाओंगा हां जिस्विंदूंबर हमारे अग्राट अरुन वावु ने आपका ध्यान आकर सिर्क्या समाज ने श्रुद्वाद की धर्टी यॽद्ति पर हमें को तो इसलिए सब्सक्राद की उन्होंने जबत अन्य दॉगों और उनकी हो योखा हुआ पकेशाब इससके तिंवा समय और हमने कह नहीं है तो इस धर्टी पर ऐसे मामानब हमारे बीद कुई पठी के उट में कुमारी पठी महोदे ने भीदा है मैं उन्हें भी धनवाद और साधुबाद देता हूँ अब भुटेणों के बारे में वहिस्टा साथ अगर आपकी इजादत हो तो एक गीत में बीयर मंदक पर ही निखा हूँ वह सुराने के अगर आप परमिशन देंगे तो मैं मान्ये को पती मोदे को इससे अफ़गत कराऊंगा सरीशी जयंति पर मेरी अचना है गीत के रूप में बस दो मिनट से आउ समय चाहूंगा इजाज़त हो के अंग्रेजी में हम कभी ताय भी है नो का अंग्रे तो हम से कंटार्ट करके सुनेंगे या यह हिंदी में है B N M U जय हो जय हो साबी ज्या या भी मुक्त इसे जन जन घर घर ज्यान में हो B.N.M.A.U. जय हो जय हो B.N.M.A.U. जय हो जय हो स्रिंगिरिशी का पाप स्रिंगिरिशी का पावन प्रांगन मंदन भारती का सुर्वित कानन आंगन है मनिशी भुपेन का नब मानवता का अब यूदय हो B.N.M.A.U. जय हो जय हो B.N.M.A.U. जय हो जय हो B.N.M.A.U. जय हो जय हो जय हो जय हो मैं अब डॉक्टर असोक कुमार रासाइनसास विवाग के विवागा देख्ष असनात्पोतर विवाग विवागा देख्ष को आंपन्तिरिप करता हूं स्रधे भुपेंद्र बाबु के चार्णों में सलाशुमन अर्पित करता हूँ भुपेंद्र बाबु के इस जन्मोच सब समारों में उपस्थित इस विश्वित्याले के नवन्युक्त मान्निय कुल्पती प्रोफेशर जॉक्टर बिमलंदू सेखर जा साहर मंच पर उपस्थित शंकाय अध्यक्ष गन हमारे नवीन बाबु फेकल्टी ऑफ साइंस के शंकाय अध्यक्ष भी है और वो डीन स्टुडेंट वेलफेर भी है इस विए उनका नाम दो बार लेने की इच्छा होती है डॉक्टर बर्मानंद बाबु बगल में उपस्थित अंग्रेजी विभाग के विवागा अध्यक्ष प्रोफसर डॉक्टर राजीव मलिक साहर गाणिये साइट उपस्थित अमारे इस डिश्मित्याले के पर्थम बित्पता धितारी और टीपी कॉलेज में इतिहास विभाग के प्रख्षात बित्वान प्रोफेसर राम भजन बाबु उनके बगल में उपस्थित अमारे गार्जन स्वरूप प्रोफसर अमोल राय साहब समी जिश्मित्याले के विभागा अध्यच, सिक्षक गन, छात्राएं और इस समारोह में सम्मानित, मदेपुरा के नागरिक गन तथा मीडिया के बंधू मैं इस समारोह में चुके मैं ना तो समाज विज्ञान का छात्र हूँ ना राजनिती विज्ञान का छात्र हूँ रसाइन सास्त मेरा विशय है जो निश्चित रूप से प्रियोग उसका एक्षपेरिमेंट और उब्जार्वेशन और इंफेरेंस पर ही दियान रखता है तो मैं बहुत सारी बात समारोह राजिन की सास्त का तो नहीं बता सकता हूँ या उसी पर नहीं बात कर सकता हूँ लेकिन भुबेंद्र बाबु के इस जन्मोत सब सवारों में मैं एक बात चिन्निट करना चाहता हूँ कि भार्टिय संब्धान की जो मूल भावना, इक्वलिटी, इंटेगरिटी और फ्रेटर्निटी की थी यहाँ उसको समाज के अंतिम पाइदान पर खरे, जो समाज के सोसित बंचित भर्ग है उसके लिए इस भावना को धरातल पर उतारने के लिए उन्होंने जीवन परियत संघर्ष किया और अब आज वो हमारे बीच नहीं है, तो क्या वो संघर्ष वहीं भ्रियाम को प्राप्त कर लेगा विचार करने की बात ये है, और जब मैं विश्कित ज्याले में बात कर रहा हूँ तो मुझे लगता है कि इस सबसे पहले जो प्रग्या प्रसाद ने जो बातें कही मानना है कि वो बहुत ही गंभीर बातों के तरफ इसारा किया, भुबेंद्र वावु के इस अथक प्रियास को इस अथक प्रियास को अगर बास्तवित रूप में धरातल पर उतारना है, तो निश्चित रूप से लगता है निश्चित रूप से जो आज के दिन में उसको ब्यवारिक धरातल पर उतारने के लिए जो हमारा ये वर्ग है, जो आज भी सिक्छा से बंचित है, तो उसके लिए एक ही मूल रास्ता बचता है कि वो अच्छी सिक्छा प्राप्त करें और विश्विद्यालियों में अच्छी सिक्षा प्राप्त करने के लिए जो हमारा सिलेवस है क्यरिकूलम है और को क्यरिकूलम है हमारा मूल धर्म होता है चुके हम लोग विश्विद्याले कर्मी हैं विश्विद्याले का से तालुकात रखते हैं विश्विद्याले का पैस खाते हैं तो हमारा ये कर्म बनता है, हमारा ये कर्टब बनता है कि हम निश्चित रूप से छात्रों के लिए परहाई का वो माहूल पैदा करें जिस माहौल की सुक्षुविधा को वो अपना करके निश्चित रूप से अच्छी सिक्षा प्राप्त कर सके और उसके लिए जरूरी है दो तीन बात जो सबसे पहला जरूरी फैक्टर है वो है लाइबरेडी की सुविधा दूसरा जो जरूरी फैक्टर है वो है लेबरेडी की सुविधा और तीसरा जो जरूरी सुविधा है वो रिसर्च बालों के लिए आज के दिन में जो इन्फार्मेशन टेकनोलोजी के जुग में जो सारी सुविधाएं भारत के अन्यविश्विध्यालियों में और भारत से पाहर भी जो बीदेशों में उपलब्ध है उन सारी सुविधाओं पर धियान दिया जाए और उसके लिए उसको उस सुविधाओं को हमारे छात्रों के लिए उपलब्ध कराया जाए तो इनी बातों को मैं समझता हूं कि इस्वित्याले कर्मी होने के नाते मुझे इनी बातो पर ध्यान देना चाहिए और रिसेश रूप से जब मानिये कुईपती यहां ज्वाइन किये तो मैं दर्वंगा जाया आया करता हूँ रसाइं सास्त के सारे प्रोफेसर गंजो दर्वंगा में है मैं उनसे बहुत प्यक्तियत रूप से जुरा हुआ हूँ और उन लोगों से जब सर के बारे में हमारी बातचित हुई जब सर के न्यूक्ति यहां हुई तो मुझे पता चला कि सर जो है बिलकुल ही दिक्वान एक बहुत ही उच्च कोटी के दिक्वान है ये डिसिपली में विश्वास करते हैं और ये अपने करता के में विश्वास कर और उसे उचाई से उचाई पर ले जाने की छमता इस इन्वे नीत है तो मैं विशेश रूप से अपने मान ये खुल्पती मोहद है जिन्वे इतनी छमता है अपार छमता है नीत है उनसे आगर करूंगा कि सर्ट मेरी बातों को निश्चित रूप से हमको लगता है कि मैं जो इस बातों को उजागर किया हूँ आपका भी ध्यान इस और निश्चित रूप से पहले से ही होगा मैं सिर्फ आपको याद दिला रहा हूँ और जो यह भुबेंदा राइन मंडल विश्मित्याले का ये जो मंडल ये जन्मोत सब समारों है जो पहली बार खुले आस्मान के नीचे आयोजित किया जा रहा है निश्चित रूप से मैं इस बिश्मित्याले में बहुत दिनों से काड़ रहा हूँ लगवक सुरू से ही और मैं बहुत पहले से ये जन्मोत सब कार्ब करम देख रहा हूँ सामिल भी हुआ हूँ लेकिन ये जो पहली बार प्रियास है नि लोगों ने हमें सुना इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और अंत्मे धन्यवाद सबूख और मैं इस करी में श्री संभू नाराइनी आदव जी ये कि वाई सांसर साब से अग्रह करता हूं कि अपनी वान्यू दो सब्दों में खदम करें भुपेंद्र नारेन मंडल चन्मोट सब समारो के सम्मानित अध्यक्ष और हमारे विद्वान और यसस्वी मन्य कुलपती प्रोफेसर डाक्र भीयस जा साथ कुल्षची महोदेश सम्मानित मंच हमारे अभिवाद परवानंद बाभू रामभजन बाभू अमोल बाभू भुपेंद्र मधे पूरी जी यहां उपस्थित सम्मानित सभी दिन साथ विभागा ज्यक्ष महोदेश सिक्षक एवं करंचारी और हम लोगों के अजि छात्रों एवं छात्र नेताओं पूर्व के बक्ताओं ने जो कुछ भी कहा मेरी सहमती उसमें है अधिक कुछ नहीं कहना चाहूंगा सिर्फ मैं एतना कहना चाहूंगा कि घुपेंद्र बाबु को नजजदीक से हम लोगों ने देखा नहीं था सुना नहीं था उसकी यस गाथा हमारे बीच बैठे या अन्यत रहे भी जो पूर्वजों ने कहा उनसे जो कुछ सुना तो वे महान विभूती थे उस महान विभूती के यस गाथा या गुन उनके संधर्ष के समंध में जो कुछ भी इस समाज में बैठे लोग समानित सिख्षक या रिटायर सिख्षक या समाजिक नेता कार्ज करता जो कुछ भी कहते हैं उनका प्रभाव आने बाले पिढ़ी पर मेरे समझ से तभी सही धंग से पर सकता है भुपेंद्र बाबु के मार्ग पर चलने का कोशिस कर सकता है जो उनके समझ में कुछ बताते हैं आने बाले पिढ़ी को तो पहले बताने बाले को भुपेंद्र बाबु के चरित्र का कुछ जहां तक संभव हो चरित्र को आत्म साथ करना चाहिए तब उस बात का परभाव आने बाले पिढ़ी पर परेगा जदी भासन देना एक कला बनके रह जाए तो उसका कोई परवाव नहीं पड़ता है और हमारे माननिय कुल्पती महोदे का जो पदारपन हुआ है माननिय कुल्पती महोदे को देखने के लिए या परसर नहीं पूरे परिछेत्र के लोग छात सभी ब्याकुल थे उनका अफराद उभाव हुआ है वो सम्मानित रहे हैं यहां भी सभी जानते हैं उनका सोच जो है समझदारी जो है बिना समय नस्ट किये विश्वित्याले का जो भी पांच महनों से या उनसे भी अधिक दिनों से काम सफर किया है उसको उन्होंने बीरा उठाया है पूरा करने का और मैं बता दूँ मैं कारजाले कर्मी हूँ जो भिगत पांच मेने से जो लगभग हजार संचिकाएं और तू तीन हजार लेटर यहां रखे थे सबों का डिस्पोजल उन्होंने छो बज़े सुबह से लेके बारा बज़े रात तक कल साम तक कर दिया है और फिर अब धूत गती से या बिस्वित्याले आगे बढ़ेगा ऐसा बिस्वास है और भुपेंद्र बाबु की आत्मा ऐसे मानिय कुलपती को निश्चित रूप से आशिरवाद और साथ देगा और बिस्वित्याले आगे बढ़ेगा मैं पुना भुपेंद्र बाबु को जन्रोट सब्सक्राइब करते हैं अब मैं इसकरी में नवीन बाबु को आग्रा करता हूं नवीन बाबु ब्स्वित्याले आगे और सबस्वारा को आगे अपस्वारा करता हूं इसका और सिने में गणने साथ बाबु जने ओर भाद में खिए